प्रियागरा समाजवादी पार्टी के कदावर नेता मोहमद अजमल पार्टी सित्याग पत्र देते हुए अल इंडिया मजलिसे इतिहादुल मुस्लिमिन के प्रडेस कार卡री सदसी मोहमद उसमान प्रडेस कार करी सदसी इम्रान एहमद सिद्धकी, पूर्व महानगर अध्यक्ष अफसर बहुद Samarik जिला महा सचिव अजिम शमी, जिला सचिव दान सन्सारी शमी, मोहमद फैज, प्रफीक एहमद शालू खान की उपस्तिती में सेखड़ों लोगों के साथ सदस्ता ग्रहन की इस अफसर पर पार्टी की सदस्तिगर उपस्तित थे मुहम्मद अजमल साहब के अवास पे आज हम लोग सब लोग एक खटा हुए हैं आज भारी संख्या में अजमल साहब ने समाजवादी पार्टी को इस्तीफा देते हुए मजलिस अत्याद मुस्लिमीन का दामन थामा है सैक्ड़ों कार्यकरताओं के साथ में और हम हमारी टीम प्रदेश वर्किंग कमीटी की टीम बैठ कर आज उनको मंडल में उपध्यस के तोर से उनको आज गठित करेंगे उनक किस तरह से अपने दायत को निभाएंगा हर तरह से इस पार्टी के लिए सयोग रहेगा और जितना हो सकेगा इस पार्टी के लिए मेहनत तो कोशिस की जाएगी आने वाले 2022 के चुनाव में अच्छा परदर्शन हमारी पार्टी का रहेगा क्या उमीद है कि निकाय चुनाव में जिस तरह प्रदर्शन हुआ था तो एक सीट इलाबाद के हाथ में आई थी क्या दुबारा विधान सभा की चुनाव में 2022 के लेक्शन में वह आपको मिलेगी सीटें अबकी सभी जगह से हमारी लाबाद की सभी सीटों से हमारी पार्टी बहुत जोरो सोर से लड़ेगी और हम लोग का मेहना तो परियास यह रहेगा कि अधिक्तम से अधिक्तम सीट हम लोग निकाले मुहमद अजमल आज मजलिस इत्हाद المسلمین के सैक्डों कार करताओं के साथ जनाब मुहमद अजमल साहब के दौलत खाने पर उनको पार्टी की सज़स्ता दिलाई गई और बेरिष्टर असाथ दीन वैसी साहब के पार्टी के लिए मुहमद अजमल साहब ने अपने को समर्फित करते हुए यह हम लोग से वादा किया है कि पार्टी के लिए वो आगे काम करते रहेंगे और जितना भी तनमन धन से पार्टी के जो भी जहुरत होगी वो पूरा करेंगे और मजलिस अत्यादल मुस्लिमीन के यहाँ पर सभी पदाधिकारी मौजूद हैं जिले के और नगर के परदेश के उसके बीच में आज मौमद अजमल साब को परदेश के पार्टी की सज़स्ता दिलाई गी प्रियागरास से क्यलाश शुकरमा की रिपोर्ट